एक बार सुमेरु परवत पर बैठे हुए ब्रम्हाजी के पास जाकर देवताओं ने उनसे अविनाशी तत्व बताने का अनुरोध किया। शिबजी की माया से मोहित ब्रहमाजी उस तत्व को न जानते हुए भी इस प्रकार कहने लगे। मैं ही इस संसार को उत्पन करने वाला स्वयंभू, अजन्मा, एक मात्र ईश्वर, अनादी भक्ती, ब्रहमा घोर निरंजन आत्मा हुँ। मैं ही प्रवरिती उर निवरिती का मूलाधार, सर्वलीन पूर्ण ब्रहमा हु। ब्रहमा जी ऐसा की पर मुनी मंडली में विद्यमान विश्णु जी ने उन्हें समझाते हुए कहा कि मेरी आग्या से तो तुम स्रिष्टी के रचेता बने हो, मेरा अनादर करके तुम अपने प्रभुत्व की बात कैसे कर रहे हो। इस प्रकार ब्रहमा और विश्णु अपना अपना प्रभुत्व स्थापित करने लगे और अपने पक्ष के समर्थन में शास्त्र वाक्य उद्घृत करने लगे, अंतर वेदों से पूछने का निर्नय हुआ तो स्वरुप धारन करके आये चारों वेदों ने क्रमश्य और जिसे परमात्व कहा जाता है, वह एक रूद्र रूप ही है। यजुर वेद, जिसके द्वारा हम वेद भी प्रमानित होते हैं, तथा जो इश्वर के संपूर्ण यग्यों तथा योगों से भजन किया जाता है, सबका द्रिष्टा वह एक शिव ही है। सामवेद, जो समस्त संसारी जनों को भरमाता है, जिसे योगी जन ढूंडते हैं और जिसकी भानती से सारा संसार प्रकाशित होता है, वे एक त्यम्बक शिवजी ही हैं। अथर्ववेद, जिसकी भक्ती से साक्षात कार होता है, और जो सब या सुख, दुहक, अतीत, अनादी ब्रम्ह हैं, वे केवल एक शंकर जी ही हैं। विश्नु ने वेदों के इस कथन को प्रताप बताते हुए नित्य शिवा से रमन करने वाले दिगंबर पीतवर्ण धूली धूसरित प्रेम नाथ, कुवेटा धारी, सर्वा विष्टित, व्रिपन वाही, निहसंग, शिवजी को पर ब्रम्ह मानने से इनकार कर दिया। ब्रम्हा विश्नु विवात को सुनकर उंकार ने शिवजी की जोती, नित्य और सनातन पर ब्रम्ह बताया परंतु फिर भी शिव माया से मोहित ब्रम्हा विश्नु की बुद्धी नहीं बदली। उस समय उन दोनों के मध्य आदी अंतरहित एक ऐसी विशाल जोती प्रकट हुई की उससे ब्रम्हा का पंचम सिर जलने लगा। इतने में त्रिशूलधारी नीलोहित शिव वहां प्रकट हुए तो अज्यानतावश ब्रम्हा उन्हें अपना पुत्र समझ कर अपनी शरण में आने को कहने लगे। ब्रम्हा की संपूर्ण बाते सुनकर शिव जी अत्यंत कृद्ध हुए और उन्होंने ततकाल भैरव को प्रकट कर उससे ब्रम्हा पर शासन करने का आदेश दिया। आज्या का पालन करते हुए भैरव ने अपनी बाई उंगली के नखागर से ब्रम्हा जी का पंचम सिरकाट डाला, भैभीत ब्रम्हा शत्रुदरी का पाठ करते हुए शिव जी के शरण हुए, ब्रम्हा और विश्नु दोनों को सत्य की प्रतीती हो गई और वे दोनों जी की महिमा का गान करने लगे। यह देखकर शिव जी शान्त हुए और उन दोनों को अभैदान दिया। इसके उपरांथ शिव जी ने उसके भीशन होने के कारण भैरव और काल को भी भैभीत करने वाला होने के कारण काल भैरव तथा भक्तों के पापों को ततकाल करने वाला होने के कारण पाप भक्षक नाम दे कर उसे काशिपुरी का अधिपती बना दिया, फिर कहा कि भैरव तुम इन ब्रम्हा विश्नु को मानते हुए ब्रम्हा के कपाल को धारन करके इसी के आश्रे से भिक्षा वृति करते हुए वारांसी में चले जाओ, वहां उस नगरी के प्रभाव से तुम ब्रम्हा हत्या के पाप से मुक्त हो जाओगे। ब्रम्हा हत्या ने बताया कि वह तो अपने आपको पवित्र और मुक्त होने के लिए भैरव का अनुसर्ण कर रही है। निवरित हो जाता है। इस प्रफने मुक्त हो जाओए पर नि funcion के पाप सिम्तश